हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका drishti PCS के zila ek nazar प्रोग्राम में। मैं हूं केवल आपके सामने। आज हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश के जिस जिले के बारे में, उससे आप बिल्कुल परिचित होंगे, नाम से परिचित होंगे, लेकिन अब जिले के अंदर की जितनी भी महत्वपूर्ण जानकारियां हैं उससे भी परिचित होने का वक्त आ गया है। जिले का नाम है प्रतापगढ़। तो प्रतापगढ़ जिला सबसे पहले देख लीजिए कि इस उत्तर प्रदेश के नक्शे पर कहां पे मौजूद है। तो आप देखेंगे दक्षिण मध्य क्षेत्र में यह प्रतापगढ़ है। इसके एक तरफ अमेठी, सुल्तानपुर, जौनपुर, उसके अलावा आपका प्रयागराज, कौशाम्बी, फतेहपुर और रायबरेली, इस तरह से इतने जिले यहाँ पे आप देख सकते हैं मौजूद है। अब बात आती है कि इस जिले में जो प्रमुख नदियां हैं वो कौन-कौन सी हैं, उनको एक तरफ से जान लिया जाए तो नदियों के देखिए जो मुख्य रूप से देखेंगे तो एक तरफ से आपको गंगा बहती हुई दिखाई दे रही है और ऊपर की तरफ यहाँ पे आप देखेंगे तो ये गोमती नदी बहती हुई दिखाई दे रही है। लेकिन जो जिले की मुख्य नदी है जो इस जिले के बीचों बीच से गुजरती है, उसमें से एक नदी है जिसका नाम है साई नदी, बहुत पुरानी नदी है। और इसके अलावा एक और नदी है बकुलाही नदी। तो आपको याद रखना है साई नदी और बकुलाही नदी इस जिले की प्रमुख नदियां हैं। इसके अलावा इस जिले से बहने वाली प्रमुख नदियां कौन सी हैं, तो गोमती और गंगा नदी। ठीक है, अब बात आती है कि इस जिले को अगर देखा जाए कि 2011 की जनगणना के हिसाब से जो प्रमुख आंकड़े हैं वो क्या-क्या हैं। प्रमुख आंकड़ों में आप देखेंगे तो क्षेत्रफल जो है 3717 वर्ग किलोमीटर, जनसंख्या देखेंगे तो 32 लाख से अधिक आपको दिखाई दे रही है 9141 के पास। जनसंख्या घनत्व आठ है और लिंगानुपात के मामले में आप देखेंगे तो यहाँ पर यह विशेष हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि इसका लिंगानुपात नौ है और पूरे उत्तर प्रदेश राज्य में लिंगानुपात के मामले में इसका सभी जिलों में इसका स्थान कौन सा है, चौथा स्थान। अब बात करें साक्षरता दर की, तो साक्षरता दर इसकी सत्तर दशमलव शून्य नौ प्रतिशत है। तो महत्वपूर्ण बातें जो भी आप समझ गए होंगे, कितनी बातें जानना इसमें जरूरी है। अब बात आती है कि इस जगह का नाम प्रतापगढ़ किस प्रकार से बना, शॉर्ट में समझ लेते हैं। एक राजा थे राजा प्रताप बहादुर। राजा प्रताप बहादुर का जो समय था वह सत्रहवीं शताब्दी का समय था। तो उस दौरान इन्होंने एक किला बनवाया था, अपने लिए गढ़ बनवाया था, और गढ़ का मतलब ही किला होता है। तो राजा प्रताप बहादुर थे और इनका जो गढ़ था उससे मिलकर बन गया प्रतापगढ़। इसी प्रकार इस जगह का नाम बना। अठारह सौ अंठावन में जिले का पुनर्गठन किया गया था और अंग्रेजों के द्वारा ब्रिटिश शासन में उस दौरान जो इसके मुख्यालय का नाम था।
बेल्हा था। यही आगे चल के क्या बन गया, किस नाम से जाना जाता है? प्रतापगढ़ के नाम से, यानी कि प्रतापगढ़ को बेल्हा नाम से भी पहले जाना जाता था, ठीक है। और किस वजह से जाना जाता था अगर ये पूछ लिया जाए तो आपको पता होना चाहिए कि बेल्हा देवी एक है, उनको हम किस नाम से जानते हैं? बेला देवी के नाम से भी जानते हैं, जिसके बारे में आगे हम अभी देखने वाले हैं। अब बात आती है बेला देवी की, जिसको हम देखने वाले हैं। तो देखिए, बेला देवी मंदिर के बारे में एक छोटी सी कहानी है, समझ लीजिए, आपको चीजें याद रहेंगी, लोड नहीं लेना है। कहानी क्या है? कहानी यह है कि जो राजा दक्ष थे, जब वह एक यज्ञ करा रहे थे जिसमें उन्होंने अपने दामाद यानी कि भगवान शंकर को नहीं बुलाया था, तो उनकी पत्नी यानी कि राजा दक्ष की बेटी बिना बुलाए वहां पर पहुंच गई थी। और उसके बाद हुआ क्या? उसके बाद होता यह है कि राजा दक्ष सती यानी कि अपनी बेटी और उसके पति यानी कि भगवान शंकर की थोड़ी सी कुछ ऐसी बातें कह देते हैं जो अच्छी नहीं लगती हैं, जिस वजह से सती उस जलती हुई आग में यज्ञ में कूद जाती हैं और उसके बाद वो जलने लगती हैं और उनका देह जो है प्राण त्याग देता है। अब देखिए होता क्या है कि जब शंकर जी को यह बात पता चलती है तो वह गुस्से में आते हैं और वहां पे सती को अपने साथ उठाकर ले जाते हैं। तो होता यही है कि उनके जलते हुए अंग के टुकड़े कई अलग अलग जगहों पर गिरते हैं, जिसमें से एक जगह यह है जहां पर इस स्थान में यह गिरा, बेला मंदिर बना, बेला देवी मंदिर। और जो शरीर के बहुत सारे अंग अलग अलग जगह पे गिरे थे, उस हिसाब से बेला का मतलब होता है कमर, यानी कि जो देवी सती थी उनकी कमर का हिस्सा इस जगह पर गिरा था। ये इस जगह के पीछे की मान्यता है, पौराणिक मान्यता है, इस बात को हमें जान लेना चाहिए। यह दबाव भी नहीं कि इसको जान ही लेना चाहिए, क्योंकि परीक्षा में पूछा नहीं जाएगा, बस आपको याद रखने के लिए मैंने थोड़ी सी बातें बता दी। अब देखिए यहाँ पर बात आती है कि किस नदी के तट पर है, तो सई, जिसको मैंने आपसे पहले किस नाम से, साई नदी, मतलब सई नदी और साई नदी दोनों एक ही नाम है, कंफ्यूज नहीं होना है। और राजा दक्ष की जो बात मैंने आपसे बताई वो आपको याद रहेगी। अब घुष्मेश्वर नाथ मंदिर, इसको भी जान लीजिए। घुष्मेश्वर नाथ मंदिर के बारे में भी कि प्रतापगढ़ में एक बहुत ही महत्वपूर्ण मंदिर है और क्यों महत्वपूर्ण है, जिसमें कि ये तीन नाम आपको पता होने चाहिए। पता भी ना हो तो कोई बात नहीं, कम से कम ये कहानी पता होनी चाहिए जो छोटी सी है कि सुधर्मा, सुदेहा और घुष्मा की। तो एक ब्राह्मण रहता है इस क्षेत्र में बहुत समय पहले, सुधर्मा। सुधर्मा शिव जी का बहुत बड़ा भक्त रहता है, शिव जी की भक्ति में लीन रहता है और उसकी शादी होती है सुदेहा से। ये दोनों अच्छे खासे शिव भक्त रहते हैं, पूजा पाठ करते हैं, अच्छा जीवन जी रहे होते हैं। लेकिन इत्तेफाक की बात थी कि सुदेहा और सुधर्मा का कोई पुत्र या पुत्री नहीं थी। इस बात से कहा जाता है कि सुदेहा को काफी बुरा लगता था। बाद में उसने कहा अपने पति से, सुधर्मा जी से, कि आप मेरी बहन से भी शादी कर लीजिए। और घुष्मा से कहा जाता है कि शादी करा दी सुदेहा ने। हालांकि सुधर्मा जी ने कहा था कि शादी मत कराओ, बाद में तुम्हारी बहन के बच्चे होंगे तो शायद तुम्हें ही मुझसे जलन होने लगे, ईर्ष्या होने लगे। लेकिन सुदेहा नहीं मानी, उसने शादी करवा दी। और बाद आगे चल के जब घुष्मा का बेटा हुआ, उस बेटे की शादी हुई, ये सब देख के सुदेहा को बुरा लगा और कहा जाता है कि सुदेहा ने उस बेटे को ही खुद से ही मार दिया।
घुष्मा को जब ये बात पर चली, पता चली कि किसी ने उसके बेटे को मार दिया, तो उसने अपने व्यवहार को नहीं बदला। उसको पता नहीं था किसने मारा है, लेकिन वो विचलित नहीं हुई। जिस प्रकार से रोज भक्ति करती थी उसी प्रकार से भक्ति कर रही थी, इसी प्रकार उसकी लाइफस्टाइल चलती जा रही थी। उसके जो पति यानी कि सुधर्मा थे वो भी वैसा ही करते जा रहे थे। बाद में कहा जाता है भगवान शंकर के आशीर्वाद से उनका बेटा वापस आ गया, जिसको सुदेहा ने मार दिया था। और सुदेहा को भगवान शंकर मारना चाहते थे, लेकिन घुष्मा जो कि उनकी बहुत बड़ी भक्त थी उसने मना कर दिया। और उसके इस व्यवहार से, उसके इस आचरण से, जिस प्रकार से उसने अपने मनोभावों को संभाल के रखा, अपने दुख को पकड़ के रखा और अपनी भक्ति, अपना कार्य और अपना कर्तव्य नहीं छोड़ा, उससे प्रसन्न होकर के उन्होंने उससे वर मांगा। तो उसने क्या कहा कि आप यहाँ पर इसी क्षेत्र में बस जाइए। तो शंकर जी ने कहा मैं यहाँ इस क्षेत्र में तो रहूंगा, रुकूंगा, लेकिन इसमें तुम्हारा नाम भी जुड़ जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पे जो शिव जी रहे और जो मंदिर बना उसका नाम बना घुष्मेश्वर नाथ मंदिर। तो अब आपको पता होगा कि घुष्मेश्वर नाथ मंदिर कहाँ पे है, प्रतापगढ़ में है, आप नहीं भूलेंगे। अब आगे देखते हैं। अब देखिए बाबा भयहरण नाथ धाम, इसको भी जान लीजिए। बाबा भयहरण नाथ धाम के बारे में भी छोटी सी बात है, ये भी एक श्रवण है बात है, यानी कि ऐसा मान्यता है कि ऐसा हुआ था, ठीक है। तो दबाव नहीं लेना है कि मैं परीक्षा के लिए आपको बहुत गैर जरूरी जानकारी दे रहा हूं, इस बात में आपको नहीं फंसना है, ठीक है। देखिए जब 12 वर्ष का वनवास मिलता है पांडवों को, पांडवों का कॉन्फिडेंस पूरा डाउन था। और उसके बाद इसी बकुलाही नदी के किनारे जहां पर यह बाबा भयहरण नाथ धाम है, वहां पर पांडवों ने बाकासुर नामक एक राक्षस का वध किया। साथ में उन्होंने इस जगह पर क्या बनाया, बाबा भयहरण नाथ धाम बनाया, ठीक है, मंदिर बनाया। इस मंदिर को बनाने से उनके अंदर आत्मविश्वास की पुनर्प्राप्ति हुई, यानी कि पुनर्जागृत हुआ आत्मविश्वास। इसके चलते उन्होंने यहाँ पर बनवाया था, ऐसी मान्यता है, ऐसा माना जाता है। तो आपको पता रहेगा कि बाबा भयहरण नाथ धाम कहाँ पर है, प्रतापगढ़ में है। छोटी सी बात है, याद रख लेंगे अपने आप, कोई अलग से सोचना नहीं है, सुनते सुनते ही सब याद हो जाएगा। अब देखिए शनिदेव मंदिर, जो अवध का क्षेत्र है उत्तर प्रदेश में, अवध के क्षेत्र में एकमात्र शनिदेव का प्रसिद्ध मंदिर मौजूद है, जो कि कहां पर है, प्रतापगढ़ में। तो याद रखिएगा कि पूरे अवध क्षेत्र में उत्तर प्रदेश में जो प्रसिद्ध शनि मंदिर है वह कहां पर है, प्रतापगढ़ में। और प्रतापगढ़ में किस नदी के किनारे है, तो बकुलाही नदी के किनारे है। इस बकुलाही नदी को हम बालकुनी नदी के नाम से भी जानते हैं, तो आपको नदियों के नाम से कंफ्यूज नहीं होना है। बकुलाही नदी ही बालकुनी नदी है, दोनों सेम नदियां हैं, ठीक है। अब बात आती है भक्ति धाम। भक्ति धाम आप देख सकते हैं अपने आप में कितना ही सुंदर और रमणीय स्थल यह दिखाई दे रहा है। और इस भक्ति धाम को जिसने बनवाया उनका नाम है जगत गुरु कृपालु जी महाराज।
कुछ वर्ष पहले इनका निधन हो चुका है, लेकिन इन्हें न सिर्फ भारत में बल्कि दुनिया के अन्य देशों में भी लोग सम्मान की नजर से देखते हैं, इनके प्रति श्रद्धा रखते हैं। ये जो है जगत गुरु कृपाल जी महाराज, इन्हें जगत गुरु की उपाधि मिली। उसके बाद इन्होंने न सिर्फ प्रतापगढ़ में, प्रतापगढ़ में भक्तिधाम क्यों बनवाया? क्योंकि भक्तिधाम बनवाने के पीछे के कारण यह था कि प्रतापगढ़ में इनका जन्म स्थान था। लेकिन इसके अलावा उन्होंने एक और बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर बनवाया है, आपने वो नाम सुना होगा, नहीं सुना है तो अब याद रखिए, कभी जाइएगा तो मंदिर के दर्शन जरूर करिएगा। मंदिर का नाम क्या है? प्रेम मंदिर। प्रेम मंदिर कहाँ पे है? मथुरा में, वृंदावन में प्रेम मंदिर है, आपने नाम जरूर सुना होगा। तो यह प्रेम मंदिर भी कृपालु जी महाराज ने बनवाया था। इसी के साथ साथ ये बात भी आपको याद रहेगी। अब यह जो भक्ति धाम है, यह मुख्य रूप से आप समझ गए होंगे किस भगवान से संबंधित है, श्री कृष्ण जी से। तो जब आप भक्ति धाम आएंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि आप मथुरा वृंदावन में ही पहुंच गए हैं। ठीक है, अब आगे देखिए, भिखारी दास, इनके नाम पे मत जाइए, ये बहुत बड़े साहित्यकार हैं, रीतिकालीन कवि हैं। किस काल के कवि हैं? रीतिकालीन कवि। किस भाषा के? हिंदी के। अब बात आती है कि हिंदी साहित्य, जब आपने इसका कभी इतिहास पढ़ा होगा हिंदी साहित्य का, तो उसमें बहुत सारे काल होते हैं, उसमें से एक काल है रीति काल। तो रीति काल के बहुत ही बड़े कवि हैं, बहुत बड़े साहित्यकार हैं, और यह रीतिकाल लगभग जो मध्य भारत का इतिहास जो पढ़ा जाता है उसी दौरान की बात है। अब देखिए यहाँ पे आप इनको फोटो देख सकते हैं। इनका जन्म कहाँ हुआ था? यही प्रतापगढ़ के टेउंगा नामक गांव में हुआ था। राजा पृथ्वी सिंह के शरण में, आश्रय में रहते थे, और राजा पृथ्वी सिंह जब तक शासन में रहे तब तक इन्होंने कविताओं की रचना की। अब मुख्य रूप से देखा जाए तो इनकी रचनाएं ब्रज भाषा में और संस्कृत भाषा में होती थी, और रीतिकाल जो हिंदी साहित्य का रीतिकाल था, मुख्य रूप से श्रृंगार रस के लिए रचनाएं हुई, यानी कि जितनी रचनाएं हुई उसमें श्रृंगार रस प्रधान था, जिसमें सौंदर्य का पक्ष ज्यादा महत्वपूर्ण हुआ करता था। अब बात आती है कि ये इतने महत्वपूर्ण क्यों हो जाते हैं। ये इतने महत्वपूर्ण रीतिकाल में इसलिए हो जाते हैं क्योंकि इन्होंने काव्यांगों के निरूपण में बहुत अच्छा कार्य किया। अब आप पूछेंगे काव्यांगों के निरूपण से क्या मतलब है, तो काव्य के अंगों को कहेंगे काव्यांग, और काव्य के अंग क्या-क्या हैं, जैसे कि रस है, छंद है, अलंकार है। तो इनका उपयोग इन्होंने बहुत ही बेहतर तरीके से अपनी श्रृंगार रस की रचनाओं में किया है। इनकी कुछ प्रमुख रचनाएं आप देख सकते हैं आपके सामने है, जैसे रस सारांश है, छंदार्णव पिंगल है, काव्य निर्णय है, श्रृंगार निर्णय है, नाम प्रकाश कोश है, इसके अलावा और भी हैं।
अब बात आती है इनके अलावा एक और महत्वपूर्ण व्यक्तित्व जिसको आप जानते ही होंगे, हरिवंश राय बच्चन, जो अभी बॉलीवुड में अभिनेता हैं, अमिताभ बच्चन उनके पिताजी हैं हरिवंश राय बच्चन। इनका जन्म कब हुआ था? 27 नवंबर 1907 को, और इनका देहावसान वर्ष 2003 में हुआ। इंदिरा गांधी की मृत्यु के बाद इन्होंने कविताएं लिखना बंद कर दिया, यानी कि अपने आप में बहुत बड़े कवि थे और इनकी बहुत सारी कविताएं हैं जिसमें से कुछ कविताएं आपने सुनी होंगी। एक प्रमुख रचना इनकी है मधुशाला, राह पकड़ तू एक चला चल पा जाएगा मधुशाला। मधुशाला के ऊपर बहुत अच्छी उसमें बातें हैं कि जिसमें बताया गया है कि वहां पे मधुशाला में जाने वाले लोग धर्म नहीं देखते हैं, सारे धर्मों के लोग जाते हैं। बहुत अच्छे से उसमें बहुत सारी चीजें बताई गई हैं, अगर नहीं पढ़ा हो तो कभी पढ़िएगा, देखिएगा। और भी इनकी रचनाएं हैं। मुख्य बात यही है कि इन्होंने काफी रचनाएं, मतलब कि भारत की आजादी की जो लड़ाई थी उस दौरान ये महात्मा गांधी से भी संपर्क में आए, उनसे भी प्रभावित हुए, लेकिन उसके बाद न पूरी तरह से आजादी की लड़ाई में न लग के इन्होंने काव्य रचनाएं की। काव्य रचनाओं के माध्यम से बहुत कुछ इन्होंने कहा और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से इन्हें इंग्लिश लिटरेचर में डॉक्टरेट मिला। जिस वक्त इन्हें इंग्लिश लिटरेचर से डॉक्टरेट मिला उस वक्त ये ऐसी उपलब्धि प्राप्त करने वाले दूसरे भारतीय थे। अब बात आती है विदेश मंत्रालय में इन्हें हिंदी विशेषज्ञ भी बनाया गया था आजादी के बाद। और प्रमुख रचनाओं की जब बात आई तो निशा निमंत्रण, मधु कलश, मधुशाला, सतरंगिनी, एकांत संगीत, खादी के फूल, दो चट्टान, मिलन, सूत की माला एवं आरती एवं अंगार। इस तरह आप देखें कितनी रचनाएं हैं, लेकिन इंदिरा गांधी की मृत्यु के बाद इन्होंने रचना का कार्य बंद कर दिया था। अब बात आती है इनकी आत्मकथा की भी, तो आप याद रख सकते हैं कि इन्होंने अपनी आत्मकथा को चार खंडों में लिखा था। पहला खंड क्या था? क्या भूलूं क्या याद करूं। दूसरा खंड नीड़ का निर्माण फिर, तीसरा बसेरे से दूर और चौथा दस द्वार से सोपाना तक संस्करण है। ठीक है, इसको है को हटा दीजिएगा। अब आगे देखिए, एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्थल प्रतापगढ़ का, भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार। ठीक है, उत्तर प्रदेश में टोटल लगभग 24 अभ्यारण्य है, उनमें से एक है ये पक्षी अभ्यारण्य। ठीक है, पैंती झील पहले इसका नाम था, लेकिन 2003 में इसका नाम क्या कर दिया गया? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार। ठीक है, अब इस नाम से ही आप समझ गए होंगे मुख्य रूप से किसके लिए है, पक्षियों के लिए है। 5000 से 8000 किलोमीटर तक दूर कहाँ के, साइबेरिया, चीन, यूरोप के पक्षी यहाँ पर आते हैं और शरद ऋतु में आकर के बसंत ऋतु में वापस चले जाते हैं। इस प्रकार से यह प्रक्रिया हर साल होती है, इसलिए यह बहुत ही महत्वपूर्ण और सेंसिटिव क्षेत्र हो जाता है। अब आगे की बात आप देख के पहचान गए होंगे क्या है, आंवला।
अब मैंने प्रतापगढ़ जिले के लिए आंवले की फोटो क्यों लगाई है, आप समझ गए होंगे, यह वहां का कुछ प्रमुख उत्पाद होगा। बिल्कुल, आंवले को यहां के लिए, प्रतापगढ़ के लिए ओपीओडी, ओडीओपी यानी कि one district one product, ODOP योजना के तहत प्रतापगढ़ के लिए आंवले का चयन किया गया है। तो आपको याद रहेगा, आपसे प्रश्न पूछा जाए उत्तर प्रदेश पीसीएस में या किसी भी एक दिवसीय एग्जाम में कि प्रतापगढ़ निम्नलिखित में से आंवला किस जिले से संबंधित है ओडीओपी योजना के तहत, तो आप बता सकते हैं प्रतापगढ़। अब बहुत सारे जिले हैं, बहुत सारे उत्पाद ऐसे होते हैं कि रिपीट भी हो जाते हैं, एक ही उत्पाद अलग अलग जगह पर आपको अलग अलग जिलों में देखने को मिल जाएगा। तो उस प्रकार से देखा जाए तो आपको सारे जिलों के ओडीओपी पता होने चाहिए, लेकिन एक एक तरफ से हम ये जिले कवर करेंगे तो आपको बहुत सारी जानकारी होती ही जाएगी। यह अपने आप में आपको एक्स्ट्रा विटामिन की तरह है जो आपके पढ़ाई के पोषण को पूरा करने का कार्य करेगा। तो जल्द ही मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए जिले के साथ में। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें और पढ़ते रहें। धन्यवाद।
प्रिय व्यूअर्स, अड़सठवीं बीपीएससी प्रारंभिक परीक्षा को ध्यान में रखते हुए drishti PCS एक कार्यक्रम लेकर आया है। इसका नाम है टारगेट 68 बीपीएससी। इस कार्यक्रम में हम कवर करेंगे बिहार स्पेशल फैक्ट्स, इतिहास, सामान्य विज्ञान, करंट अफेयर्स और और भी बहुत कुछ। इसलिए देखना न भूलें हर रोज शाम चार बजे हमारा कार्यक्रम टारगेट 68 बीपीएससी।